हेलो फ्रेंड जै मातादी फ्रेंड आज देखिए हम इस धागे से यह मार्केड में अराम से मिल जाता है आपको डोर मैट के लिए धागा बोलना है और वह मिल जाता है इस तरह से बहुत ही सुन्दर सा और आसान सिर्फ उल्टा-उल्टा बनाते हुए हमें डोर मैट बनाएंगे तो देखिए सबसे पहले हम यह देखिए इतनी मोटी होती है यह देखिए तीन, तीन, छे, साथा, नौ, देस, गेर, भरते, चोटा, पंदर, सोबर, सुटा, पच्चिस प्लाई क्यों नहीं पच्चिस दागे हैं तो अब यहां पे एक यहां एक फंदा बनाएंगे हम इस तरह से और इसको इस दाग, इस लाई पे ले लेंगे और इस एक फंदे से ही अब हम स्टार्ट करेंगे अपना डोर मैट बनाना अगर आपके पास साड़ी है पुरानी चुन्नी है तो आप उससे भी यह डोर मैट बना सकते हैं तो देखिए अब यहीं से हमने इसको स्टार्ट करना है तो इस तरह से हमें पसाएंगे और इस तरह से सिलाई पे धागा घुमाएंगे और एक फंदा इस तरह से बना रहेंगे अब फिर से मोड़ेंगे तो इस तरह से लाला इस तरह से धागा घुमाएंगे एक फंदा बढ़ा लिया इस तरह से हमें फंदे बढ़ाते जाएंगे आप आठ नमबर की सलाई पे या नौ नमबर की सलाई पे बना सकते हैं यह देखिए यह नौ नमबर की सलाई है और यह हमारे पास आठ नमबर की सलाई है तो मैं आठ नमबर से आपको बना के दिखाती हूँ है यह देखिए इस तरह से धागा घुमाएंगे एक, दो, और एक, फिर से पढ़टेंगे, एक पतली वाली स्लाईयों से बन जाएगा और मोटी वाली से भी, ऐसा कुछ नहीं है, फिर से हमने इस तरह से स्लाई डाली, आप चुन्मी काटके भी इस तरह से बना सकते हो, और साड़ी काटके भी इस तरह से गोला बना लीजिए, और फिर उसको बनाते जाएए इस तरह से, बहुत जुन्दर डोर मेट बनके हमारा तैयार हो जाएगा देखे इस तरह से लपेटेंगे फिर हंडों को बनाते जाएंगे दोनों साइड से इसको हमने उल्टा-उल्टा ही बनाना है इस तरह से फिर पल्टेंगे स्लाई इस तरह से डाल देंगे फिर स्लाई पे धागा घुमा देंगे इस तरह से फिर अगले फंदों को बना देंगे सबी को जितना बड़ा मैट आप बनाना चाहते हो उतना बड़ा इस तरह से फंदे बढ़ा लेजिए पहले जितने बड़े मैट चाहिए आपको 80 फंदों का 100 फंदों का 200 फंदों का आप इसी तरह से यह बना लेजिए तो मैं यह फंदे बढ़ाते हुए उपर तक बना लेती हूँ जितना मुझे चाहिए फिर आगे दिखाती हुए आपको बस इसी तरह से हमने यह उल्टा उल्टा बनाना है बाकि कुछ भी नहीं करना है जिसको सीधा उल्टा बनाना आता है वह भी इस मैट को बड़े अराम से बना सकता है यह फ्रेंट जरूरी नहीं है कि आप एवला धागा ही ले आपके पास जो भी आपची हुई पुरानी उन होती है और दो तीन उन आप इकठी कर लीजे दो तीन कलर उसका भी मिक्स करके इस तरह से बना सकते हूं मोटा मोटा एक वीडियो मैं बनाऊंगी उस पे भी तीन चार कलर की उन ही कठा करके फिर उस पे हम मैट बनाएंगे तो यह मैं इसकी लेंद कंप्लेट कर लेती हूं इसी तरह से जितने फंदे मुझे चाहिए उतने मैं बढ़ा लेती हूं फिर दिखाती हूं आपको आगे अब देखे फ्रेंट यह 20 फंद तक बढ़ाया है मैंने थोड़ा सेंपल ही दिखारी मैं आपको यह तो आपको जितना बढ़ा बनाना है आप उतने फंदे बढ़ा सकते हैं और इसके बाद एक स्लाई सीधी और एक उल्टी यह दो स्लाईए मैंने लगा लिए एक सीधी अब देखे जिस तरह से मैंने फंदे बढ़ाये हैं उसी तरह से हम फंदे गठाते जाएंगे तो पहले हम इन दो फंदे का एक कर देंगे इस कोने पर फिर अगले फंदे हम बैसे बना देंगे और उसके बाद फिर दूसरे कोने पर भी हम दो फंदे का एक करेंगे तो पूरी स्लाई आगे तक इस तरह से बना लेते हैं जितने फंदे आपको बढ़ाने हैं चाहिए उतने चाहिए जितने मैट के लिए उतने आप बढ़ा लेजिए उसके बाद फिर इसी तरह से हम फंदे कम करेंगे और यह सेम बनाएंगे दोनों साइट से अब हमने जो हमारे सीधी साइड है उसी पर हमने दो का एक करना है और उल्टी साइड पूरी उल्टी ही बनाने है अब यह लास्ट के दो फंदों को फिर से दो का एक करते हैं अब यहीं से पीछे मुड़ेंगे पूरी स्लाई यह उल्टी बना देंगे और सीधी स्लाई पर फिर से हमने दो का एक करना है लास्ट तक पूरी स्लाई इसी तरह से बना देंगे इस बाली स्लाई में हमने कोई फंदा कम नहीं करना है अब इस लाई में हमने फंदा दोनों साइट कम करना है एक देखिए यहां पर यह हमने दो का एक कर दिया और फिर दूसरे कोने पर हम दो का एक कर देंगे इसी तरह से जब तक हमारे पास एक फंदा नहीं बच जाता जब तक हम इसी तरह से कम करते जाएंगे फंदों को प्यूब गिफए। ऐसे ने देखिए यहां भी हम दो का है कि जरत कर दिंगे और उल्टी भी आपनाते जाएंगे तो तो कम कर लेती हूँ दिखाते हूं आगे आपको कि तक देखिए फ JEदे कर वीज्ट भना लिए मैंने लास्ट में 2 पंदे बचे इसको देखिए इस तरह से हमने दो काई कर देना है और यह जो लास्ट वाला फंदा बचा इसको थोड़ा से इस तरह से की इसके अंदर से इस तरह से इसको टाइट कर देना है हमने यहां पर और यह हमारा मैट बनके कम्प्लेट हो गया है तो इस तरह से एक वाज जुरू ट्राइ कीजिएगा बहुत ही सुन्दर है दिखिये और बिल्कुल इजी तरीके से बनाना बताया है मैंने इसको तो फ्रेंड आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना शेयर करना सब्सक्राइब करना मेरी चैनल को थेंक यू